दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट में 17 जुलाई को जो सुनवाई होनी थी BEd Vs BSTC वाला जो मैटर था, तो उस पर जो नेक्स्ट हियरिंग है वो 24 जुलाई को होनी है। और आपको यहाँ पर जो न्यूज़ मिल रही है उसके मुताबिक 24 जुलाई को जस्टिस अनिरुद्ध बोस की बेंच में आइटम नंबर 20 पर यह सुनवाई हो सकती है और इसमें फैसला कब आएगा इस पर भी चर्चा हो सकती है। तो मतलब आपको जो है BEd Vs BTC का जो मैटर है, ये उम्मीद करिए कि बहुत जल्द इस पर जो फाइनल डिसीजन आ जाएगा और फिर लोगों के मन में जो तमाम तरीके की भ्रांतियां चल रही हैं उसका निवारण कर दिया जाएगा। अगली खबर है फ्रेंड्स, यहाँ पर जैसा कि आप देख रहे हैं कि यूजीसी इंडिया ने एक ट्वीट किया है और यहाँ पर मामीडाला जगदीश कुमार जो कि यूजीसी के चेयरमैन हैं, उनकी ओर से एक ट्वीट किया गया है। अभी जून के महीने में जो परीक्षा हुई थी UGC NET की, तो उसका रिजल्ट कब तक आएगा? तो यहाँ पर कहा जा रहा है कि 26 या 27 जुलाई को ये रिजल्ट जारी हो सकता है और will update if there is any change. अगर कोई यहाँ पर परिवर्तन होता है तो आपको यहाँ पर अपडेट दी जाएगी। देखो फ्रेंड्स, ऐसी जो खबरें होती हैं उन्हें मैं अक्सर ट्वीट करता रहता हूँ, तो अगर आपने ट्विटर पर मुझे फॉलो नहीं किया है तो कर सकते हैं। ट्विटर पर आप सर्च करिएगा STUDY WITH ज्ञान, ठीक है, या फिर लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, फॉलो जरूर कर लीजिएगा, वहाँ पर आपको काफ़ी चीज़ें मिल जाती हैं। और फ्रेंड्स आगे बढ़ें तो यूपी में प्राइमरी शिक्षकों को दी जाएंगे टैबलेट। तो जैसा कि आप जानते हैं कि टैबलेट अब एक सामान्य सा गैजेट होता जा रहा है और इसकी स्क्रीन बड़ी होती है तो आंखों पर दबाव कम पड़ता है। तो इसी के मद्देनज़र डिजिटल लर्निंग को प्रोत्साहित करने के उद्देश्य से प्राथमिक और उच्च प्राथमिक विद्यालयों में संसाधन मुहैया कराए जाएं। ऐसे में प्राथमिक और उच्च प्राथमिकों के जो शिक्षक हैं 2,36,000 के आसपास, उनको टैबलेट मिलेगा और सितंबर तक ये टैबलेट उनके हाथ में होगा। तो इसके लिए उनको ट्रेनिंग भी दी जाएगी टैबलेट को चलाना कैसे है। बहुत सारे ऐसे ऐप भी हैं जो कि केवल एजुकेशनल पर्पज़ के लिए होते हैं और इसे जारी किया गया है प्राइमरी और जूनियर बेसिक हाई स्कूलों के लिए, तो वो भी कैसे चलाए जाएंगे वो जानकारी भी दी जाएगी। तो ये एक अच्छी खबर है। आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर सपा शासनकाल में हुई लोक सेवा आयोग की भर्ती में भ्रष्टाचार का मामला, किसी पर आरोप पत्र दाखिल नहीं, छः साल में सिर्फ दो कदम चली सीबीआई। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जैसा कि आप देख रहे हैं खबर जो है कच्छप गति लिखा गया है और फिलहाल यहाँ पर जो मैटर है वो आप जानते ही होंगे कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की UPPSC में 2012 से 2016 तक की भर्तियों में भ्रष्टाचार की जांच कर रही सीबीआई छः साल में महज दो कदम आगे बढ़ी है, केवल दो एफआईआर हुई है। 2017 में पहली बार जब सरकार बनी थी योगी आदित्यनाथ की, तो उन्होंने प्रतियोगी छात्रों की मांग पर 19 जुलाई 2017 को विधानसभा में सपा शासनकाल के दौरान लोक सेवा आयोग की भर्तियों की सीबीआई जांच कराने की घोषणा की थी। इसके बाद राज्य सरकार ने 31 जुलाई 2017 को केंद्र सरकार से सीबीआई जांच की सिफारिश की थी। 21 नवंबर 2017 को केंद्र सरकार के कार्मिक और पेंशन मंत्रालय की ओर से सीबीआई जांच की अधिसूचना जारी हुई थी। जांच मिलने के एक साल के अंदर 5 मई 2018 को पीसीएस 2015 परीक्षा में जो पहली एफआईआर थी वो दर्ज हुई थी कि पीसीएस 2015 में अनियमितता हुई थी। इसके बाद फिर अगली एफआईआर अपर निजी सचिव परीक्षा पर हुई, 2010 वाली परीक्षा जो थी, ये 6 अगस्त 2021 को इस पर एक एफआईआर दर्ज हुई थी। और इसके बाद फ्रेंड्स फिर ज़्यादा कुछ हो नहीं पाया, मतलब मामला जस का तस है। फिलहाल प्रभुनाथ के अलावा इस खेल में शामिल आयोग के दो अज्ञात अधिकारियों और अन्य अज्ञात बाहरी लोगों को भी आरोपी बनाया गया था। तो बीते छः सालों में प्रतियोगी छात्रों को निराशा ही हाथ लगी है। सीबीआई ने आज तक किसी आरोपी के खिलाफ आरोप पत्र नहीं दाखिल किया है और प्रतियोगी छात्रों का कहना है कि इसकी एक वजह शासन तथा आयोग से अभियोजन की स्वीकृति नहीं होना भी है। तो ये खबर है, मतलब कि जांच तो हुई लेकिन जांच भी नहीं हो पाई और मामला जस का तस है। आगे बढ़ते हैं। गोरखपुर विश्वविद्यालय के वीसी और रजिस्ट्रार को छात्रों ने पीटा, तो अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद के कार्यकर्ताओं ने वीसी दफ्तर में तोड़फोड़ की। मामला यहाँ पर क्या है आप समझ रहे होंगे और शायद आप जानते भी हों। तो फ्रेंड्स यहाँ पर फीस वृद्धि और कुछ छात्रों को निलंबित कर दिया गया था। तो निलंबित छात्रों को का निलंबन जो था वो वापस लेने और फीस वृद्धि को वापस करने के लिए यहाँ पर जो अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद के कार्यकर्ता हैं उन्होंने प्रदर्शन किया था। लेकिन जब कुलपति और रजिस्ट्रार वार्ता के लिए नहीं आए तो शाम को जैसे ही वो लोग बाहर आए उनके साथ यहाँ पर धक्का मुक्की की गई, जैसा कि आप तस्वीरों में देख सकते हैं। अखबार लिखता है कि बचाव में आए पुलिसकर्मियों से भी मारपीट की गई, एक दरोगा का बिल्ला नोच लिया गया, पुलिस ने लाठियां फटकार कर कार्यकर्ताओं को हटाया, उनमें से 10 को हिरासत में ले लिया गया। देर रात तक इस मामले में केस नहीं दर्ज किया गया था। बाकी जो खबर है आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो पूरा मामला जो है वो क्या है आप इसको समझिए। करीब साढ़े ग्यारह बजे नारेबाजी करते हुए कुलपति कार्यालय के पास पहुँचे थे जो एबीवीपी के जो कर्मचारी थे, तो उन्होंने कर्मचारियों से वार्ता नहीं की थी, गेट बंद कर लिया था। ये कार्यकर्ता कुलपति से बात करना चाहते थे। शाम करीब चार बजे कुलपति बिना वार्ता किए पुलिस के साथ वहां से जाने लगे, तो फिर ये वहां पर घटना घटी थी।
वीसी की गर्दन मरोड़ी, कुलसचिव को पीटा, डीडीयू बवाल। तो अपराह्न साढ़े तीन बज के पचास मिनट पे कुलपति प्रोफेसर राजेश सिंह अपने चैम्बर से निकले तो कुलपति कार्यालय पर प्रदर्शन कर रहे छात्रों को लगा कि उनसे संवाद करने के लिए आ रहे हैं। इसी दौरान किनारे से सुरक्षा घेरे में कुलपति बाहर निकलने लगे तो सुबह दस बजे से ही प्रदर्शन कर रहे छात्र इसी बात से उग्र हो उठे और उन्होंने सुरक्षा घेरा तोड़कर कुलपति को घेर लिया, उनके साथ धक्का मुक्की कर उनकी गर्दन जकड़ ली। तो ये न्यूज है। और इसके बाद अगली खबर है, एक फास्टैग पर रोज 80 वाहनों को कराते थे पास, छः गिरफ्तार। तो साइबर क्राइम का यह एक नया प्रकार है। एक्चुअली में होता क्या था कि मामला यहाँ पर मंझनपुर कौशाम्बी का है। तो एक फास्टैग पर रोजाना 70 से 80 भारी वाहनों को पास कराने वाले गिरोह के छः लोगों को पुलिस ने गिरफ्तार किया है, जबकि छः अन्य फरार हैं। गिरोह ने अब तक सिहोरी टोल प्लाजा को करोड़ों रुपए की चपत लगा डाली है। पुलिस ने बदमाशों के कब्जे से 20 फास्टैग और चार मोबाइल बरामद किए हैं। देखो, आपको बता दें कि फास्टैग जो होता है तो इसमें जो पैसा होता है, टोल का नियम है कि बहत्तर घंटे तक पैसा नहीं कटता है। इसी दौरान एक ही फास्टैग से रोज़ाना ये जो लोग थे वो सत्तर से अस्सी वाहन पास करा देते थे। बहत्तर घंटे बाद जब पैसा कटने की बारी आती थी तो पैसा नहीं होता था, फास्टैग ब्लॉक हो जाता था। बस यहीं पर ये लोग ये पूरा खेल करते थे। एसपी ब्रजेश कुमार श्रीवास्तव ने बताया कि पिछले दिनों टोल प्लाजा के मुख्य प्रबंधक ने मुकदमा दर्ज कराया था कि कुछ अज्ञात लोग विभिन्न वाहन नंबर और फर्जी मोबाइल के आधार पर जारी फास्टैग से भारी वाहनों को पास कराते हैं। इससे कंपनी को करोड़ों रुपए का नुकसान हुआ है। घटना के खुलासे के लिए inspector Kokhraj Vinod Maurya, cyber cell प्रभारी विजय यादव व एसओजी प्रभारी सिद्धार्थ सिंह की टीम को लगाया गया था। पुलिस ने कोखराज कोतवाली के शिवराजपुर निवासी मोहम्मद अल्फैज, सिहोरी निवासी मोहम्मद इमरान, मोहम्मद शाहरुख, एहशाम, रायबरेली के सलोन कोतवाली के करहिया बाजार निवासी नरेंद्र वर्मा और भी नाम दिया गया है। प्रतापगढ़ के पुरई का पूरा निवासी लक्ष्मीकांत को गिरफ्तार किया है। आरोपियों ने बताया कि भारी वाहनों की टोल प्लाजा पर बारह सौ पचास रुपये की रसीद कटती थी। यह फास्टैग वह लोग ट्रक चालक को पाँच सौ रुपये में देते थे। तो यहीं से पूरा खेल होता था और बैंकों से वो आईडी ले लेते थे और यहाँ पर जो ट्रक चालक होता था उसको भी साढ़े सात सौ रुपये का फ़ायदा होता था, तो वो भी लालच में फंस जाते थे। एसपी ने बताया कि फास्टैग जारी होने से पहले मोबाइल पर ओटीपी आता है और गिरोह के लोग अपने पास रखे मोबाइल पर ओटीपी हासिल करते थे और वाहन का नंबर भी अनजान होता था। इस तरह से एक कार्ड पर रोजाना चालीस हज़ार की चपत टोल प्लाजा को लगता था। तो मतलब वही बात है। चलो आगे बढ़ते हैं और अमिताभ ठाकुर पर इलाहाबाद विश्वविद्यालय में उपद्रव करने पर मुकदमा।
तो इलाहाबाद विश्वविद्यालय ने बिना अनुमति धरना प्रदर्शन कर हंगामा करने, दर्जनों समर्थकों के साथ यूनियन भवन में जबरन घुसने, इलाहाबाद विश्वविद्यालय का माहौल बिगाड़ने के मामले में पूर्व आईपीएस व आज़ाद अधिकार सेना के राष्ट्रीय अध्यक्ष अमिताभ ठाकुर पर गंभीर धाराओं में मुकदमा दर्ज हुआ है। इलाहाबाद विश्वविद्यालय के कुलानुशासक डॉक्टर राकेश सिंह की तहरीर पर ये जो मुकदमा है वो दर्ज किया गया है अमिताभ ठाकुर और उनके 20 समर्थकों पर। तो तो फिलहाल फ्रेंड्स यही थी आज की न्यूज़ अपडेट। अगर सेशन आपको अच्छा लगता है तो लाइक और शेयर कर दिया करें। Thank you so much. मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Thank you so much.